हेलो फ्रेंज, वेलकम टो शिवानिस किचन, आज हम स्किन वाइटनिंग औरेंज पील फेस मास्क बनाएंगे, ये फेस मास्क हमारी स्किन को नैश्टोली लाइटेन और ब्राइटेन बनाता है, साथी हमारी स्किन पर से सारी डर्ट, इम्पॉरिटीज और एक्सिस ओल रिमू बनाना शुरू करते हैं, और इंज पील फेस मास्क बनाने के लिए मैंने एक संतरे के छिलके को इस तरह एक बाउन में ले लिया है, तो सबसे पहले हमें एक ग्रेंडिंग चाड़ लेंगे, और इसमें संतरे के छिलके को इस तरह छोटे-छोटे पीस करके डालेंगे, ताक इसकी जगे औरेंज पील पाउडर का भी यूज कर सकते हैं तो यहां मैरे सारे संतिरे की चिलके को ग्रैंडिंग जार में छोटे-छोटे पीस करके डाल दिया है तो अब हम इसमें ये एक चमज के करीब गुलाब जल एड़ करेंगे गुलाब जल हमारी स्किन के पीच लेवल को बैलेंस करता है और साती हमारी स्किन को किसी भी तरिके के इंफेक्शन होने से भी बचाता है तो बस अब हम जार कर ढखकल लगाके इनचे से ग्रैंड कर लेंगे तो यहाँ आप देखिए मैंने औरेंज पील को ग्रैंड करके इसका फाइन पेस्ट बना लिया है तो चलते हैं नेक्स स्टेप पर तो अब हमें क्लीन बोल में ये एक चमज औरेंज पील का पेस्ट लेंगे औरेंज पील हमारे स्किन पर as a natural bleaching agent का काम करता है इसलिए हमारे स्किन कॉंपलेक्शन तो इंप्रूफ करता ही है साथी हमारे स्किन को बहुत यूथफूल और ब्राइडर भी बनाता है साथी हमारे स्किन को डीप क्लीन कर हमारे वाइट हैट्स, ब्लाक हैट्स और ओपन पूर्स की समस्य को विग्दम जड़ से खतम कर देता है नेक्स्ट अब हम इसमें ये एक पिंच टर्मरिक यानि की हल्दी पाउडर एड़ करेंगे हल्दी में एंटी बैक्टिरियल प्रॉपर्टीज होती है, ये हमें एकन और पिंपल्स होने से बचाती है प्लस इसके रेगुलर यूज से हमाई स्किन बहुत ही रेडियन्ट हो जाती है नेक्स्ट अब हम इसमें ये एक चमब शहद यानि की हनियाट करेंगे शहद हमाई ड्राइ स्किन को मॉस्टराइज कर बहुती सॉफ्ट और सपल बनाता है और अब हम लास्ट में इसमें ये दो चमब दही आड़ करेंगे दही में लाक्टिक एसिड होता है, ये हमारी सन डैमेज स्किन को रिपेर करती है और सबसे इंपोर्टेंटली ये हमारी साइन्स ओफेजिंग के प्रोसेस को भी स्लो डाउन करती है तो ये मैंने सारे इंग्रीडियेंस डाल दिये हैं, तो अब हम इन अच्छे से मिक्स कर लिए तो यह मैंने सारी चीजों को अच्छे से mix कर लिया है हमारा orange peel mask बन कर एक तम ready हो चुका है तो चलिए अब मैं आपको बताती हूं कि आपको इसको कब और कैसे apply करना है तो इस mask को apply करने से पहले make sure कि आप अपने face को अच्छे से clean कर लें और इस mask को अपने face पर इस तरह धिन layer म apply करें और इसे इस तरह अच्छे से apply करने के बाद आप इस अपने face पर 10-15 मिट के लिए लगा छोड़ दे या फिर जब तक लगर हैने दे जब तक कि अच्छे से dry नहीं हो जाता और 15 मिट बाद आप अपने face को ठंडे पानी से wash कर लें और इसके application के तुनित बाद ही आप कि skin पहले से कही जादे lighten, brighten और whiten लगने लगेगी और साती आपके skin पर एक अलगी तरीके का निखार आ जाएगा पर अगर आप इस face mask के 100% effective results पाना चाहते हैं तो आप इसे हफते में कम से कम तो दो बार apply ज़रूरी करें इसके regular use से आपके acne और pimples की समस्य दूर हो जाएग साती आपके dark spots, acne scars, pigmentation, sun tan और open pores भी धीरे-धीरे reduce होने लगेगे तो आप इस mask को एक बार ज़रूर बनाईएगा और इसका regular use कीजिएगा क्योंकि तभी आपको पता लगेगा कि ये कितना effective है तो आप भी बार ट्वाइगा ज़रूर कीजिएगा और में को comment section में comment करके ज़र आपने बाद